हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे कि wall mixture और diverter में क्या डिफरेंस होता है, इन दोनों bathroom फिटिंग्स में से कौन सा बेहतर है, हमें bathroom में क्या लगाना चाहिए। क्योंकि दोस्तों अगर आप एक मॉडर्न bathroom बनाने की सोच रहे हैं तो बिना wall mixture और diverter के पॉसिबल नहीं है। Wall mixture और diverter दोनों ही फॉसेट्स आपके शावर एरिया के प्रीमियम bathroom फिटिंग्स हैं। दोनों ही फिटिंग्स इंडियन मॉडर्न bathroom में बहुत ही पॉपुलर चॉइस है। तो आपके लिए क्या बेहतर है आज इसके बारे में डिटेल में समझेंगे, तो ध्यान से देखिए और वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आप एक अच्छा डिसीजन ले पाओ। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कि हम आज के इस वीडियो में हम कौन-कौन सी चीज़ों को कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि wall mixture और diverter है क्या। सेकंड, हम इन दोनों के टाइप्स देखेंगे कि wall mixture और diverter कितने तरह के होते हैं और उनके क्या-क्या यूजेज होते हैं। थर्ड, हम देखेंगे कि कौन सा बेहतर है, wall mixture या फिर diverter, किसे लगाना बेस्ट रहेगा। नेक्स्ट, हम पांच फैक्टर के साथ इन दोनों को कंपेयर करेंगे ताकि आप डिसाइड कर पाओगे कि आपके लिए कौन सा बेहतर है। नेक्स्ट, हम इन दोनों की कास्ट की बात करेंगे और लास्ट में हम कंक्लूजन करेंगे कि आपको किसके साथ जाना चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको wall mixture और diverter के डिफरेंट के बारे में समझा देता हूं कि आखिर wall mixture और diverter है क्या, इनका क्या काम है। किसी भी bathroom में plumbing का काम करवाने से पहले ही आपको ये डिसाइड करना होगा कि आपको लगाना क्या है, wall mixture या फिर diverter, क्योंकि इसी के बेस पे आपके bathroom के plumbing पाइप की फिटिंग की जाती है। अगर सबसे पहले मैं wall mixture की बात करूँ तो wall mixture एक ट्रेडिशनल bathroom fitting है। यह एक प्रकार का टैप या नली है जो गर्म और ठंडे पानी को मिक्स करके उनके फ्लो को कंट्रोल करने का काम करता है। यह एक सिंगल यूनिट एक्सटर्नल दीवार पर फिट की जाती है और एक ही यूनिट से आप पानी को ऑन और ऑफ, गर्म और ठंडा कर सकते हैं। वहीं diverter भी एक प्रकार की टैप या नली है। यह मॉडर्न कंसील्ड bathroom fitting है जो bathroom और शावर एरिया की दीवारों के अंदर फिट कर दी जाती है और इसका एक लीवर ओवरहेड शावर जिससे ये कनेक्ट होती है, बस सिर्फ वही बाहर दिखता है। diverter जैसा कि इसके नाम से ही पता चलता है कि diverter का काम वाटर को अलग डिफरेंट फीचर्स में डाइवर्ट करना होता है और गर्म और ठंडे पानी को मिक्स करना होता है। diverter पानी फ्लो को shower head, buckets, water tap में वाटर डाइवर्ट करने का काम करता है। यह बहुत ही कॉम्पैक्ट और स्पेस एफिशिएंट होता है wall mixture की तुलना में। तो अब आपको इन दोनों में डिफरेंस समझ आ गया होगा। दोनों ही नल के प्रकार हैं, दोनों का ही काम गर्म और ठंडे पानी को मिक्स करना होता है। बस diverter में आप पानी को बहुत जगह डाइवर्ट कर सकते हो उनके टाइप के बेस पर। bathroom में इन्हें लगाने का सबसे बेस्ट रीज़न यह है कि ये आपके bathroom की ब्यूटी को और बढ़ाकर आपके bathroom को एकदम लग्जूरियस और मॉडर्न लुक दे देते हैं। और अगर इन दोनों के टाइप्स की बात कर रहे हो तो दोनों में बहुत से मॉडल आते हैं। जैसे wall mixture मेनली दो तरह के आते हैं, पहला है टू इन wall mixture और दूसरा है three in wall mixer. Two in wall mixer में हॉट एंड कोल्ड वाटर को मिक्स करने की सुविधा होती है और इसे ओवरहेड शावर से भी कनेक्ट किया जा सकता है। वहीं दूसरी ओर थ्री वन मिक्सर में एक फैसिलिटी और बढ़ जाती है। थ्री इन wall mixture में हॉट और कोल्ड वाटर को मिक्स करने की सुविधा तो होती ही है, साथ ही साथ इसे ओवरहेड शावर और हैंड शावर के साथ भी कनेक्ट किया जा सकता है। यहाँ पर आपके हैंड शावर की सुविधा अलग से मिल जाती है। तो पहला पॉइंट आप ये नोट कर ले कि अगर आप wall mixture लगा रहे हैं और आपके हैंड में शावर भी चाहिए तो आप थ्री इन wall mixture लगाएंगे, नहीं तो टू इन वन ठीक है।
अब अगर diverter के टाइप की बात करें तो diverter भी कई तरह के आते हैं।
Single lever diverter kit, single lever three inlet diverter.
Two way diverter kit, three way diverter, four way diverter, five way diverter kit और सिक्स वे diverter किट। तो चलिए इनको डिटेल में समझते हैं। पहले सिंगल लेवल diverter किट, जैसा कि आप इस इमेज में देख रहे हो, सिंगल लीवर diverter किट में एक पीस कंसील्ड बॉडी diverter और एक piece composed body diverter kit होती है, जिसमें कवर प्लेट, नॉब और एक लीवर होता है।
Kit.
इसमें राइट हैंड साइड में कोल्ड वाटर इनलेट और लेफ्ट हैंड साइड में हॉट वाटर इनलेट होता है और टॉप में शावर आउटलेट और बॉटम में स्पॉट आउटलेट होता है। नॉब का प्रयोग शावर को यूज करने के लिए किया जाता है और लीवर का प्रयोग हॉट और कोल्ड वाटर को मिक्स करने और स्पाउट को ऑन ऑफ करने के लिए किया जाता है, जो कि एक्सपोज्ड पार्ट का हिस्सा और diverter कंसील्ड पार्ट है। इसी तरह बाकी के two way diverter, three way diverter, four way diverter, five way, six way और single lever three inlet diverter में नंबर ऑफ आउटलेट ज़्यादा कर दिए जाते हैं ताकि इन्हें फ्रेश पानी के लिए, मोटर के पानी के लिए और वाटर जेट के लिए यूज किया जा सके। आपको अपने bathroom में जितने ज़्यादा वाटर जेट का यूज करना होगा, diverter का सिलेक्शन भी उसी के हिसाब से करना होगा। तो चलिए अब हम इन दोनों को कंपेयर करके देख लेते हैं ताकि आप ये डिसाइड कर पाओगे आपके लिए क्या बेहतर है, wall mixer या फिर diverter. तो पहला फैक्टर है लुक्स एंड स्टाइल। पहली बात तो wall mixer में आपको बहुत से स्टाइल और डिज़ाइन मिल जाएंगे, बट diverter के ज़्यादा एलिमेंट्स दीवार के अंदर छुप जाते हैं और बाहर सिर्फ फ्लैंच और हैंडल दिखता है, तो इसमें आपको लिमिटेड डिज़ाइन और स्टाइल ही मिल पाता है। पर इसका मतलब ये नहीं कि इसका लुक अच्छा नहीं होता, बल्कि इसकी लुक तो wall mixer से भी अच्छी लगती है। ये आपको बहुत ही मॉडर्न लुक देता है और wall mixer एक ट्रेडिशनल लुक देता है। मतलब ये है कि अगर आपको एक ट्रेडिशनल लुक चाहिए तो आप wall mixer के साथ जा सकते हैं और एक मॉडर्न लुक चाहिए तो आप diverter के साथ जा सकते हैं। तो अगर लुक्स और अपीयरेंस के मामले में देखा जाए तो साफ तौर पर diverter ही wall mixer से आगे है। सेकंड हम बात करते हैं स्पेस सेविंग के आधार पर। तो wall mixer क्योंकि एक एक्सटर्नल bathroom fitting है और हॉट एंड कोल्ड वाटर को कंट्रोल करने के लिए इसके सेपरेट हैंडल्स होते हैं, इसलिए wall mixer को एक ज़्यादा स्पेस की रिक्वायरमेंट होती है diverter के मुकाबले। वहीं diverter क्योंकि एक कंसील्ड कॉम्पैक्ट एलिमेंट है जो शॉवर वॉल एरिया के अंदर छिप जाता है, इसका सिर्फ एक फ्लेंच, एक हैंडल और छोटा सा नॉब ही विजिबल होता है, तो इसमें स्पेस की कम रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ भी साफ तौर पर diverter आगे निकल जाता है wall mixer के मुकाबले। थर्ड है सर्विस और मेंटेनेंस। क्योंकि wall mixer एक एक्सटर्नल bathroom fitting है, इसके डैमेज होने के चांस तो बहुत ज़्यादा होते हैं, पर इसकी कंप्लीट बॉडी एक्सपोज होने के कारण इसे चेंज करना और रिपेयर करना बहुत आसान होता है। पर diverter में एक पार्ट कंसील्ड होने के कारण इसके डैमेज होने के चांस तो बहुत कम रहते हैं, पर इसके ख़राब होने पर इसे रिपेयर करना या चेंज करना इतना आसान नहीं होता है। इसके लिए दीवार को तोड़कर इसे रिपेयर या चेंज किया जा सकता है, जो एक टाइम कंज्यूमिंग प्रक्रिया होने के साथ साथ इसमें खर्च भी ज़्यादा होता है। तो रिपेयर और मेंटेनेंस के मामले में साफ तौर पर मिक्सर आगे निकल जाता है diverter से। चौथा है नॉइज़। wall mixer वाले bathroom में बकेट भरते समय बहुत ज़्यादा नॉइज़ और शोर होता है, जिसका एक ही रीज़न है, वो है कि wall mixer आमतौर पर एक मीटर की हाइट पर लगाया जाता है, पर वहीं diverter वाले bathroom में diverter की हाइट तो सेम होती है, पर स्पाउट आधा मीटर की हाइट पर लग जाता है, जिससे पानी कम हाइट से गिरने पर बकेट भरते समय इसमें आवाज़ कम होती है। तो इस फैक्टर के बेस पर diverter आगे निकल जाता है wall mixture से। पांचवा और इम्पोर्टेंट फैक्टर है प्राइस का। अगर आप एक wall mixture लेते हैं तो इसकी कॉस्ट 2000 से स्टार्ट हो जाती है, जो 2200, 2500, 3000 और 3500 तक जाती है। मीन्स जितने अच्छे ब्रांड के साथ आप जाओगे ये आपको उतनी ही रेंज में मिल जाएगा कंप्लीट वॉल्यूम मिक्सर। पर diverter की कंप्लीट कॉस्ट 4500 से 6000 तक पड़ती है। इसमें भी आपको स्पाउट अलग से लेना पड़ता है, जिसकी कॉस्ट 1000 से 1500 तक पड़ती है। तो प्राइस के मामले में नो डाउट wall mixer ही आगे है diverter से। अब अगर कंक्लूजन की बात करें तो आपको wall mixture लगाना चाहिए या diverter, अल्टीमेटली ये डिपेंड करता है आपके bathroom में types of shower and bath setup पर। और सबसे मेन है आपका बजट। अपने बजट को ध्यान में रखकर ही दोनों का सिलेक्शन करें। अगर आप अपने bathroom को एक बहुत ही स्टाइलिश मॉडल और रॉयल लुक चाहते हैं तो फिर आपके लिए diverter ही सबसे बेस्ट है। और वैसे भी wall mixture का काम तो diverter करता ही है, और यह मैटर नहीं करता कि आप wall mixture लगाएंगे या diverter. लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप कुछ भी लें ब्रांडेड लें, जैसे पेरीवेयर या जैगुआर के ब्रांड आप चूज कर सकते हैं। और एक बात की diverter के पानी को प्रेशर ज़्यादा चाहिए होता है, इसके लिए आपको पानी की टंकी ऊंची रखनी चाहिए। अगर आपके पानी की टंकी छत से 2 या 3 फीट की हाइट पर रखी है तो फिर आपको diverter का बेनिफिट नहीं मिल पाएगा। ऐसे में आपको wall mixture लगाना ही बेहतर होगा। तो आज के इस वीडियो में मैं उम्मीद करता हूं कि ये जानकारी आप लोगों के लिए यूजफुल रही होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अगर आप ऐसे ही House Construction से रिलेटेड वीडियो देखना पसंद करते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और अगर आपको कोई डाउट या आपको कोई सजेशन देना हो तो आप नीचे हमें कमेंट कर सकते हैं, आपको 100% रिप्लाई दिया जाएगा। और अगर आपका सजेशन अच्छा लगा तो मैं उसे पिन कर दूंगा ताकि आपका सजेशन और लोगों के भी काम आ सके। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के लिए एक और बेहतरीन जानकारी के साथ। तब तक के लिए विदा लेना चाहूँगा और वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।